पेलिए, so last class में हम लोगों ने देखा था thumbnail design कैसे करते हैं, ठीक हैं, हमने आपको यहाँ पे तक्रीबन हर चीज दिखाया है, अब तक की जो हम लोगों की वो चीज रही है, हमने सब कुछ दिखाया था, हमने isometric design आपको दिखाया, form कैसे करते हैं, फिर ये सारी चीज़े कैसे करते हैं, ये सब कुछ हम दिखाये, आज किस class में हम थोड़ा और आगे बढ़ेंगे, और आज एक और बहुत बहतरीन चीज हम यहाँ पे सीखने वाले हैं, ठीक है न, तो देखो ये सारे tools हमने almost, हमने सारे कुछ कवर कर लिए, paint tool, add anchor, किसी चीज को delete करने का curvatures, text tool भी हमने ये किया हुआ है, आज हमने stakes tool को, area type tool, ये सारे चीज़े भी हम एक पर आपको दिखा देते हैं, ठीक है, and I hope कि हमने पहले भी cover किया था, बट कुछ doubts आया था, तो मैं उसको भी cover करता हूँ, बाकी ये सब भी हमने आपको करा दिया है, rotate reflects भी हो गए है, ये सारे tools भी हमारे ह हो गए है, puppet wrap वोगरा भी हो गए है, ठीक है, so आज मैं आपको mix एक lecture रखूँगा, जिसके अंदर, छोटे बड़े सारी चीज़े हम आपको explore करेंगे, तो सबसे बहुत हम आते हैं, यहाँ पर type में, और अगर आप type को देखेंगे, तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़े, इस rectangle नहीं लेके, हम ले लेते है, circle और हमने एक path बना दिया, अगर आप यहाँ पर कुछ लिखेना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर कर सकते हो, type होना path tool, जैसे आप यहाँ पर जाओगे, क्लिक करोगे, आपके यहाँ पर यह चीज़े आ जाएंगी, और यहाँ पर हम कुछ भी करके भी select कर सकते हैं, we can change the font, and इसको हम कर देते हैं, bold, और इसको हम कर देते हैं, cheese, तो देखिए, यहाँ पर आपका easily, आप इसको ऐसे कर पा रहे हो, इसको 30 भी कर सकते हो, अब हम चाहते हैं इसको shift करना, तो we have a tool, so, यह देखा, यह जो आप देख रहे हो न, यह वाली, य यह वाला जो line है, यह line आपको इसको ऐसे पकड़ के ऐसे घुमाने का है, और अगर अंदर लिखेना है, जैसे हम नहीं यहाँ पे ऐसे बाहर, आप इसको बाहर रखे हो, अब यही जैसे देखों, यहाँ पे, अब देख रो, यह ऐसा हो रहा है, अब हम इसको इसको एसे पक से यहां पर कर दिया यहां पर एक line दिखेगा आपको इसको भी आप यहां से सब पकड़के इसको shift कर सकते हैं अगर आप इसको अंदर की और लेकर जाना चाहते हैं जैसे मालो कि हमको अंदर में लिखना है तो अंदर में लिखने इसे दिए यहां पर आगया तो यह अंदर में भी है मिसको बहुत आसान इसे ले सकते हैं ठīकर पस इस NYC को अंदर बार करना अधर बाहर अंदर बाहर अंदर और फिर यहां पर यहां से सेटिनिंग कर सकते हैं यहां कर लो अधर इसको पकड़के अज़ओ यह line ही है mainly जो इसको shift कर रहा है ऐसा तो हम इस line पे काम कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर set कर लेंगे तो जहाँ भी आपको करना है particular तरीके ज़र set कर सकते हैं तो यह तो हो गया कि कि किसी भी path पर लिखने का अगर suppose मान लीजिए कि आपके पास कुछ ऐसा path है suppose if you have like this kind of path and आप इसको select करके इसको feel अटा दो and इसका path रख लो ठीक है and if you click on like T type on a path tool and then just click here और देखो यहाँ पर यह आगे है तो जो भी आप चीज़ें हाँ पर करोगे यह पूरी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी इस तरीके से ठीक है so you're done अब इसी तरीके से अगर आपको मालो की कोई shape के अंदर लिखना है जैसे सबोज माल लिजेगे आपने कोई एक shape बनाया I think यह मैंने पहले कराया भी है बट कुछ doubts था तो मैं उसको clear करना सोच रहा था कि clear कर दूँ आपको इसलिए मैं यह वापस से एक बार दिखा रहा हूँ I think यह आगे के chapter में आपने देखा होगा अब इसके अंदर कोई चीज लिखनी है तो यहाँ पे आपको tool मिलेगा that is area type tool and just you have to click here and देखलो यहाँ पे आगया अब यहाँ पे आप इसको 20 कर लिजे और like इसको हम ऐसे copy कर लेते है control c and control v and देखें यहाँ पे इस चीज आगई तो यह shape भी बन जाएगा और इसको आप ऐसे center में भी रख सकते हो जैसा आप चाहें वैसा रख सकते है अब यहाँ पे एक और मज़िदार चीज है suppose माल लो कि आपके पास यहाँ पे कुछ ऐसे boxes बनाए हुए है and once again यह चलो यह boxes ठीक है भी के लिए इसको हम ऐसे कर लेते हैं हमारे पास तीन boxes है right and just तीनों में तीनों को select करता हूँ मैं और तीनों को select कर कि yellow color बड़ते हो फिलाल आप समझ माल लो इसमें हमको कुछ लिखना है ठीक है इसमें आप कुछ लिखना चाहते हो देन आप क्या करते हो आप यहाँ से text type tool पकड़ोगे and then you have to just click and drag like this आप इसको save tool जैसा भी use कर सकते हो right कि हम गये अंदर में तो लिखी सकते हैं अंदर में हमें वैसे नहीं लिखना था इसलिए मैं नहीं लिखा अभी हमने यहाँ पे ले लिया हम इसकी size जो है हम कर देते हैं 15 अब इसको यह देखो यहाँ पे paragraph में आपको मिलेगा यह top center bottom सब कुछ है paragraph के अंदर जाएंगे इसको हम कर देंगे like ऐसा जिसको हम बोलते है justify करना अब control C करेंगे और यहाँ पे हम कर सकते है control V, control V, control V तो देखो इतना बार हमने control V किया लेकिन वो हुआ नहीं अब इसको अंदर जाओ इसके अंदर जाओ control A करो और इसको कर दो कि अभी बाकी का इसमें लिखना है तो मैं इस पे क्लिक करूँगा और क्लिक करके यहाँ पे लाके ऐसे एक box बना दूँगा ठीक है, अब देखो इसमें भी हमें, sorry, double click नहीं करना है आपको, और यहाँ पे क्लिक कर देना है ठीक है, यहाँ पे वापस क्लिक की जब आजाएंगे यहाँ पे, अभी यहाँ पे हम double click करेंगे और यहाँ पे आके हम कर देते control V, अगें इसके अंदर बहुत सारी चीज़े आ गई, तो सेम में यहाँ पे जाओंगा और इस पे click करेंगे और यहाँ पे आके इसको ऐसे हम box बना लेंगे same size, तो देखो यह तीन अभी link है, अब इसका benefit क्या होता है कि when it will write something in this box, यह automatically बढ़ता चला जाएगा, मतब shift होता चला जाएगा, तो जब कोई maggins अगर बना रहे होगे, तो it will work a lot, so that is very important, ठीक है? तो इस तरीके से हम text tool को यहाँ पर बहुत अच्छे से इस पर काम कर सकते है, जो भी चीज़े करनी है, तो और यहाँ पर बाकी के चीज़ें vertical type, यह vertically type करता है, आप यहाँ पर, suppose आप यहाँ पर जाते हो, vertical पर क्लिक करते हो तो यह ऐसे कुछ टाइप करता है, तो यह होगी हमारा text tool का कहानी text tool में आपको basically यह चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, so type tool type में भी जाएंगे, तो यहाँ पर वही है insert special characters, अभी जैसे मैं आपको बताया था, symbols वगरा कुछ भी यहाँ पर लाना है, तो आप ला सकते हो, लेकिन इसमें प्रेंगो, फिर हम ने लिख दिया है, अपर apple, फिर हम ने आपर लिख दिया है, pineapple, फिर हम अपने लिख दिया है, आपर orange, फिर हम ने आपर लिख दिया, grapes and just I will copy this, ठीक है, हम इसको एक बार के लिए copy कर लेते हैं, अब मैं इसको select करता हूँ, और select कर लेते हैं, थट, थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं, ज्यादा बढ़ा हो गया है, 20 कर लेते हैं, इसको क्या हुआ, इसको भी 20 कर लो, ठीक है, अब अगर इसमें आपको bullets देना, bullets क्या होता है, जो आपने देखा होगा, कि pointer जो होता है, उसके लिए आपको जाना है, type में, type में जाना है, insert special character, symbol and there is a bullet, तो आप यहाँ पर bullet दे सकते हो, देखो यह bullet आ रहा है, ठीक है, तो you don't need to do this, just go to type, insert symbol character, symbol and bullet, ठीक है, बटा भी bullet जो है, अभी हमारा, highlighted नहीं है, तो मैं इसके select करूँगा, and one more thing which you can type, आज़ा, यहाँ पर जो bullet है, आपको यहाँ पर रखना है, type, insert special character, symbol, bullet, जबको bullet आ गया, अब तुम्हें यहाँ पर जाओगे, और enter मारोगे, कुछ भी लिख लो, यहाँ बैस है, तो हम यह क्या कर रहे हैं, कि हम यहाँ पर bullet को insert कर रहे हैं, अब हम select कर रहे है, type, special character, symbol, and bullet, अभी जैसे इस बुलेट करोगे, तो यह आपका ऐसा आ जाएगा, अब यहाँ पर आपको बार बार करने का जरूत नहीं है, इसका होता है shortcut है, alt 8, alt 8 है, I think, अब यहाँ पर जाओ type में, special character, symbol, alt 8, I think, bullet का, तो हमें करना है, alt 8, यहाँ देखो, आगया, show, alt 8, अदेखे, bullet आगया, तो एक by default bullet आ रहा है, और इसको हम कभी भी change कर सकते हैं, ठीक है, symbol, clear है, तो यह होगया, हमारा bullet आपको यहाँ पर, हम इसको control rate कर लेते हैं, फिलाल, जो भी है, अब यहाँ पर bullet देने के और भी बहुत अच्छे तरीके हैं, जैसे आप यहाँ पर properties में जाओगे, यहाँ पर आपको मिलेगा, कहां गया, जैसे दा paragraph, paragraph option आजाएगा आपको, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा, देखो, यह, जैसे यहाँ पर भी है, and bullet का options, not showing, क्या बात, तो कहा हैं, चलिए कोई नहीं, आप विंडो में जाओ, type में जाओ, and यहाँ पर आपको मिल जाएगा, character styles, glips, paragraph, okay, so, यहाँ पर illustrator 2022 में यह एक problem है, bullets का जो है, थोड़ा लफड़ा है, तो आपको क्या करना होगा, just आप यहाँ पर, आप ऐसे text tool ना भी बना के, अगर मैं इसको एक काम करूँ, SMS को कॉपी कर लेता हूँ, और आप text tool ना भी बना के, just यहाँ पर आपने ऐसे text लिखा, और इसको कर दिया, तो भी आजाएगा आपका, अब यहाँ पर आपको double click करना, और एक और बहुत सांदर तरीका है, जो है कि type में आपको जाना है, glyp में जाना है, यह दिस is glyp option, और यहाँ पर जाके आपको करना यह है, कि आप यहाँ से देखो, बहुत सारे options आपको मिलेंगे, अब यहाँ पर जाओगे ना, तो यहाँ पर आपको select करना है, different, different की कौन, किस में आपको मिलने वाला है, this is the pop-ins, आप यहाँ से कर सकतो, webdings, and webdings में तो भाई, आपको बहुत कुछ मिल जाता है, तो यह सारे webdings के परपड़ी है, अब यहाँ पर double click करोगे, देखो यहाँ पर आगया यह, अब आपको यहाँ click करना है, and once again, you have to go in this, in that panel also, तो आप यहाँ पर click करेंगे, and click करने के बाद, again आपको यही वाला रखना है, लगिवेब्डिंग्स, and webdings में यह वाला, double click करना है आपको सिर्फ, फिर आपको enter करना है, double click करना है, double click, double click, double click, double click, और जहाँ पर भी आपको लगानी है, जब यहाँ पर अपने लिया न, और लेके मैंने यहाँ पर क्या गया, और मैं अगर webdings ऐसे कर हूँ, यहाँ पर webdings आ रहा है, तो देखो यह सारे fonts webdings के हो जाएंगे, and if you will click, तो यह single ऐसे आ जाएगा, तो यह एक problem था, जो की 2023 वर्सें में यह solve हो चुका है, जो 2023 वाला illustrator है, उसके अंदर यह problem solve कर दी गई है, वहाँ पर आप जैसे ही paragraph के अंदर भी जाएंगे, तो यहाँ पर bullet के options आपको मिल जाएंगे, generally, आपको अभी easy हो गया, तो आपको कोई problem नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर तो आप bullets का लफड़ा रहा है, तो glyph के जरीए आप कर सकते हो, और यहाँ पर numbers, numbers, जो भी लेना है आप ले सकते हो, एक चीज़ और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, कि अगर आप यहाँ पर टाइप में जाते हैं, insert special character है, symbols है और bullets है, तो bullet का तो आपको funda मैंने बता दिया, कि bullet किस तरी किस आएगा, alt 8, you have to press, and मैं तो यहाँ पर symbol करता हूँ, भाई, सबसे पहले लिख लो, और मैं जो bullet लगाता हूँ, मैं आपको बताता हूँ, कि वो सबसे जादा असान है, वह एक control भी ऐसे लिखा, भाई, उतना मगजमारी करने का नहीं, जो भी bullet आपको चाहिए, simple, and this is best way, तो हम जो भी चीच चाहिए से कुछ, मुझे एक circle चाहिए, तो मैं ऐसे circle लेता हूँ, और इसको करूँगा, यहाँ पर set कर लिया, और भाई, सब को यहाँ लगा देंगे, uncontrolled, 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 कर लेंगे यार, और थोड़ा-mुड़ा adjust करना पड़ा सकता है, जैसे सारे जो layers, जो text होते हूँ, उनकी height वगरा same नहीं होती, तो आप यहाँ पर कर लो ना भाई, यह दो को proper है, आपको को attention लेने की जुरूद भी नहीं है, एकाथ हटाने पड़ेंगे, अटा दीजिएगा, इसको निकाल लीजिए, क्योंकि P और O के बीच में gap आपको रहेगा, so you have to manage, बस हो गया, और बस इसको नीचे ले लो, इसको दो इस तरीका से ले लो, तो कुछी सरीके से आप सबसे बहतरीन, जो भी आपको यह करना है, कोई भी आपको यहाँ पर bullet देने हैं, तो यह सबसे बस तरीका है, आपको यहाँ पर bullet देने का, हलागी 2023 में, यह problem solve हो गया है, वहाँ पर आप bullet बहुत अच्छे से दे सकते हो, ठीक है, अगर हम बात करें, टाइप में और टाइप में अगर आप देखींगे, तो यहाँ पर glyph, जो मैंने आपको दिखा दिया, font तो आपको पता ही है, regions, फाइल वगरा, अब यहाँ पर अगर सभूज मालो कि आप कुछ लिखते हो, यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ, कि सभूज, अगर मैं इधर जाता हूँ, और यहाँ पर अगर मैं कुछ लिख हूँ, जैसे मैंने लिख दिया, लोडेम, इपसम, यूटूब में भी अगर आप देखेंगे, तो नहीं है, मतलब बुलेट्स का बहुत लफ़ड़ा है वहाँ पर, ठीक है, तो जैसे मैंने, सपोस माल ले जाए, कि मैंने, इसको चूज किया, कंट्रॉल सी गया, और मैं यहाँ आता हूँ, और यहाँ आकर मैं, एक पराग्राफ ले लेता हूँ, और लेगे कर देता हूँ, कंट्रॉल वी, और भाई साब, यह वेब डिंग्स नहीं चलेगा, तो मैं इसको कर लेता हूँ, फिलाल के लिए, एरियल, कोई भी एरियल ना है, इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा पहले, और आपको करना पड़ेगा, एरियल, तो एरियल आ गया, अब देखो यहाँ पे एक और मज़ेदार चीज आपको दिखाता हूँ, जैसे इसमें कोई चीज फाइंड आउट करना है, जैसे आपको इप्शम है, तो इप्शम फाइंड आउट करना है, तो आप टाइप में जाएंगे, यहाँ पे आपको find font है, तो हमें find font नहीं चीज यहाँ पर type, यहाँ पे आपको मिलेगा, find का option, find font, तो आप font यहाँ पे find कर सकते हो, कि आपको यहाँ पे क्या found करना है, and change करना है, अगर तो आप बहुत असानी से, जैसे हमको सारे area को इसमें change कर देना है, तो हम change भी कर सकते हैं, ठीक है, clear है, अब हम सेलेक्ट करते हैं, हम type में जाएंगे, और type में मुझे एक चीज और मिलना चाहिए, that is, find and replace, वो edit में मिलेगा, find and replace, तो जैसे आपको यहाँ पर, ipsham करना है, तो हम यहाँ पर करते हैं, ipsham, and ipsham को यह find out करेगा, and अगर आपको ipsham को replace करना है, ipsham को सब में replace करना है, geepsham में, तो हम यहाँ से, यहाँ üçब करते जाएंगे, तो हमारा, find next, replace, find next, अब यहाँ पर हम कर सकते है replace and find ठीक है replace and find तो देखो जितने भी थे वो सब को replace and find कर दिया है यानि कि जितने भी replace and find आपको करते होई चला जाएगा और उसके बाद done कर दीजिए आपका कहानी हो गया तो यह देखिए हमें पूरी इप्षम जो था वो जिप्षम में चेंज होगा so this is called find जो की बहुत important है यहाँ पे एक चीज और है जैसे fill with placeholder text यह हमने starting में ही लिया था अगर सबुझ मालो कि आपने यहाँ पे कोई एक box बनाया and यह देखो तो यह fill with placeholder text है अगर आप टाइप बजाते हैं तो यह placeholder text automatically आपको मिली जाता है तो उसको जुरूत नहीं है अब यहाँ पे आपको एक चीज और मिलेगा जो आपको यूज करना हो सकता है that is change case उमने पहले बताया है कि अगर आप upper case कर देगे तो सारे upper हो जाएंगे अगर आप यहाँ से lower case करते है सारे lower हो जाएंगे अगर आप यहाँ से title case करते है तो सारे titles में convert हो जाएंगे so that is the thing जो कि आप type से ले सकते हैं clear है तो इसे के साथ हमारा पूरा type tool text tool जो भी था वो सारा हमने complete कर दिया है last class का homework अभी भी pending है आप लोगों में से किसी ने नहीं send किया है तो kindly वो homework मुझे जितना जल्द हो सके हमारे साथ share कीजे it's very important मिलते हैं आप से next class में को doubt हो तो पूछिएगा